नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में लॉकडाउन पर कड़े फैसले ले सकती है सरकार। मुख्यमंत्री hemant Soren ने कोरोना पर प्रभावी नियंत्रण के लिए और कड़े कदम उठाने के संकेत दिए हैं। गुरुवार को जिला उपायुक्तों और सिविल सर्जन संग वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए मुखातिब मुख्यमंत्री hemant Soren ने संक्रमण के बढ़ते प्रभाव की जानकारी ली और बंदिशों की कड़ाई से पालन करने का आदेश दिया। उन्होंने बताया कि जांच की संख्या बढ़ाने के लिए छह और आरटीपीसीआर केंद्र खोले जाएंगे। उन्होंने कहा कि अन्य राज्यों से विशेष ट्रेन चलाई जा रही है, जिसके कारण राज्य में संक्रमण की दर तेजी से बढ़ी है। दसवीं और बारहवीं की परीक्षा को लेकर भी जल्द फैसला लिया जाएगा। सरकार शुक्रवार को इस पर निर्णय ले सकती है। मौसम विभाग के अनुसार शुक्रवार से झारखंड के मौसम में बदलाव दिखेगा। मौसम केंद्र रांची की ओर से जारी पूर्वानुमान के अनुसार अगले चार दिन तक राज्य के कई इलाकों में मेघ गर्जन के साथ हल्के से मध्य दर्ज की बारिश होने की उम्मीद है। इस दौरान 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से हवा चल सकती है। मौसम केंद्र रांची के अनुसार 15-16 अप्रैल को राज्य के उत्तर मध्य जिलों, 17 अप्रैल को उत्तर पूर्वी और मध्य झारखंड और 18 अप्रैल को पूर्वी, उत्तर पूर्वी और दक्षिणी पूर्वी जिलों में आसमान में बादल, गरज और तेज हवा के झोंकों के साथ बारिश होने की उम्मीद है। झारखंड बोर्ड की मैट्रिक इंटर की प्रैक्टिकल परीक्षा स्थगित। झारखंड एकेडमिक काउंसिल ने दसवीं और बारहवीं बोर्ड की प्रायोगिक परीक्षाएं तत्काल प्रभाव से स्थगित कर दी है। काउंसिल के चेयरमैन अरविंद प्रसाद सिंह ने कहा कि इन परीक्षाओं का निर्णय बाद में होगा। इससे पहले उपायुक्त के साथ हुई मुख्यमंत्री hemant Soren की बैठक में बोर्ड परीक्षाओं पर शुक्रवार को अहम निर्णय लेने की घोषणा की गई है। मधुपुर विधानसभा उपचुनाव, चुनाव प्रचार थमा। मधुपुर विधानसभा उपचुनाव में गुरुवार शाम चुनाव प्रचार थम गया। बता दें यहाँ 17 अप्रैल को मतदान है। मतगणना 2 मई को होगी। अब प्रत्याशी सिर्फ डोर टू डोर अपना कैंपेन चला सकते हैं। बता दें 1990 से लेकर अब तक के चुनाव में ऐसा पहली बार हुआ है कि चुनावी मैदान में प्रत्याशियों की संख्या मात्र छः है। जांच बढ़ाने के लिए कोबास कंपनी की दो मशीनें खरीदेगी राज्य सरकार। मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री hemant Soren की अध्यक्षता में गुरुवार को कांके रोड स्थित मुख्यमंत्री आवास में राज्य में कोरोना संक्रमण मामले में हुई वृद्धि के मद्देनजर कई महत्वपूर्ण फैसले लिए गए। मुख्यमंत्री hemant Soren ने कोविड 19 जांच में तेजी लाने के लिए कोबास कंपनी की दो मशीनें खरीदने का निर्देश स्वास्थ्य विभाग को दिया। बता दें कोबास कंपनी की एक यूनिट से प्रत्येक दिन 1400 आरटीपीसीआर सैंपल जांच की जा सकती है।
रांची में बढ़ाई जाएगी ऑक्सीजन सपोर्ट बेड और आईसीयू की संख्या। उपायुक्त रांची जिला प्रशासन की ओर से कोविड 19 के बढ़ते संक्रमण के रोकथाम के लिए लगातार प्रयास किए जा रहे हैं। बता दें, राज्य सरकार के निर्देशानुसार कोरोना के दूसरे लहर को नियंत्रित करने के लिए जांच, कॉन्ट्रैक्ट ट्रेसिंग और संक्रमित मरीजों के इलाज के लिए बेहतर व्यवस्था के लिए लगातार प्रयास जारी है। उपायुक्त छवि रंजन ने बताया कि जिला में संक्रमित मरीजों के इलाज के लिए ऑक्सीजन सपोर्टेड बेड और आईसीयू की संख्या बढ़ाने का प्रयास किया जा रहा है। नहाय खाय के साथ महापर्व चैती छठ आज से। नहाय खाय के साथ महापर्व चैती छठ शुक्रवार से आरंभ हो जाएगा। बता दें, चैती छठ व्रत धारण करने वाले व्रती शुक्रवार को सुबह स्नान ध्यान के बाद आदि देव सूर्य को जल अर्पित कर आराध्य देवी देवता का आह्वान करेंगे। इस मौके पर घर में नेम निष्ठा के साथ कद्दू भात तैयार किया जाएगा। बता दें, 17 अप्रैल को खरना होगा। झारखंड में आयोजित होने वाली सभी परीक्षाओं को स्थगित करने की मांग। झारखंड में होने वाली सभी प्रकार की परीक्षाओं को स्थगित कर कुछ माह बाद परीक्षा कराने की मांग झारखंड छात्र संघ ने जेपीएससी, जैक और जेएसएससी के अध्यक्ष को पत्र लिखकर की है। छात्र संघ के अध्यक्ष एस अली ने बताया कि झारखंड लोक सेवा आयोग द्वारा 2 मई 2021 से संयुक्त असैनिक प्रतियोगिता परीक्षा, जैक की ओर से 23 अप्रैल से प्राइमरी शिक्षक प्रशिक्षण परीक्षा और 4 मई से मैट्रिक व इंटर की परीक्षा ली जानी है। इसके अलावा झारखंड स्टेट फार्मेसी काउंसिल की ओर से 19 अप्रैल से डिप्लोमा इन फार्मेसी की परीक्षा आयोजित होनी है। अली ने कहा कि वर्तमान वैश्विक महामारी को देखते हुए सुरक्षा के लिहाज से इन परीक्षाओं को स्थगित किया जाना चाहिए। सरकारी तथा निजी अस्पतालों में 50% बेड कोरोना संक्रमित के लिए मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री hemant Soren ने सभी जिलों के उपायुक्तों को निर्देश दिया कि राज्य के सभी सरकारी एवं निजी अस्पतालों में कम से कम 50% बेड कोरोना मरीजों के लिए आरक्षित रखें। सभी उपायुक्तों को जिलों के सभी निजी अस्पतालों के प्रबंधकों के साथ बैठक कर जल्द से जल्द कार्य योजना बनाकर कोरोना संक्रमित मरीजों का इलाज सुनिश्चित करें। सभी अस्पतालों में अतिरिक्त बेड तथा ऑक्सीजन युक्त बेड की व्यवस्था करने की भी निर्देश मुख्यमंत्री ने दिया। झारखंड में चौंतीस सौ अस्सी नए केस मिले हैं, जो रांची से तेरह सौ तिरानवे, बोकारो एक सौ चौरानवे, चतरा पच्चीस, देवघर एक सौ छप्पन, धनबाद एक सौ छत्तीस, दुमका उनचालीस, पूर्वी सिंहभूम चार सौ बानवे, गढ़वा इकतालीस, गिरिडीह चौदह, गोड्डा संतावन, गुमला चौरानवे, हजारीबाग एक सौ चार, जामताड़ा तैंतीस, खूंटी तिहत्तर, कोडरमा एक सौ पैंतालीस, लातेहार छप्पन, लोहरदगा सैंतीस, पाकुड़ उन्नीस, पलामू बावन, रामगढ़ छियानवे, साहिबगंज तिरपन, सरायकेला चालीस, सिमडेगा इकहत्तर और पश्चिमी सिंहभूम से साठ मरीज मिले हैं। बता दें, झारखंड में कोरोना से 28 मरीज की मौत हुई है, जो रांची से पाँच, देवघर से एक, धनबाद से नौ, पूर्वी सिंहभूम से चार, गिरिडीह से दो, गोड्डा से एक, जामताड़ा से एक, कोडरमा से दो, रामगढ़ से एक, सिमडेगा से एक और पश्चिमी सिंहभूम से एक मरीज शामिल हैं।
झारखंड में कुल मौत की संख्या तेरह सौ बीस है। वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या बीस हजार छः सौ इक्यावन है। भारत में दो लाख सोलह हजार छः सौ बयालीस नए केस मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या एक लाख चौहत्तर हज़ार तीन सौ पैंतीस है। वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या पंद्रह लाख तिरसठ हज़ार पाँच सौ अट्ठासी है। बता दें, भारत में एक लाख सत्रह हज़ार आठ सौ पच्चीस मरीज स्वस्थ हुए हैं। वहीं झारखंड में भी तेरह सौ पच्चीस मरीज स्वस्थ हुए हैं। झारखंड क्रिटिकल से तीन गुना आगे, राज्य में एक लाख में उनचास मरीज। भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद किसी भी राज्य या जिले में प्रति एक लाख आबादी पर पंद्रह से अधिक संक्रमित मरीज होने को क्रिटिकल मानता है, लेकिन राज्य में संक्रमण की स्थिति इस हद तक पहुंच गई है कि झारखंड में इतनी आबादी पर उनचास मरीज वर्तमान में संक्रमित हैं। बता दें, इस तरह राज्य में क्रिटिकल के मानक से तीन गुना से अधिक मरीज वर्तमान में कोरोना संक्रमित हैं। ये मरीज या तो होम आइसोलेशन में हैं या फिर उनका इलाज अस्पतालों में चल रहा है। चिंता की बात यह है कि रांची में इतनी आबादी पर दो सौ उनतीस मरीज वर्तमान में संक्रमित हैं। यह अनुपात क्रिटिकल दायरे से पंद्रह गुना अधिक है। सरहुल पर सिरम टोली सरना स्थल पहुंचकर hemant Soren ने की पूजा अर्चना। झारखंड के मुख्यमंत्री hemant Soren ने गुरुवार को रांची के सिरम टोली स्थित सरना स्थल पहुंचे। मुख्यमंत्री ने प्रकृति पर्व सरहुल के अवसर पर सिरम टोली स्थित सरना स्थल पर पारंपरिक विधि विधान के साथ पूजा अर्चना की। इस अवसर पर ईश्वर से राज्यवासियों की सुख समृद्धि के लिए प्रार्थना की। झारखंड में जल्द शुरू होगी मोबाइल कोरोना टेस्टिंग लैब की मुफ्त सेवा। कोरोना के बढ़ते प्रकोप से निपटने के लिए झारखंड की hemant Soren सरकार ने मोबाइल कोरोना टेस्टिंग लैब की मुफ्त सेवा जल्द शुरू करने का निर्णय लिया है। इससे संक्रमित मरीज की जांच रिपोर्ट ऑन द स्पॉट मिलेगी। बता दें, पहले चरण में स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता के गृह क्षेत्र जमशेदपुर, रांची समेत अन्य जिलों में कोरोना संक्रमित ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की तुरंत जांच व इलाज शुरू करने की योजना है। झारखंड के प्रसिद्ध नागपुरी साहित्यकार डॉक्टर गिरधारी राम गंझू का हार्ट अटैक से निधन। झारखंड के प्रसिद्ध नागपुरी साहित्यकार एवं सांस्कृतिक कर्मी डॉक्टर गिरधारी राम गंझू अब हमारे बीच नहीं रहे। बता दें, हार्ट अटैक से गुरुवार को रांची के रिम्स में उनका निधन हो गया। उनके निधन की खबर से नागपुरी साहित्य जगत में शोक की लहर है। बता दें, डॉक्टर गिरधारी राम गंझू रांची विश्वविद्यालय के जनजातीय एवं क्षेत्रीय भाषा विभाग के पूर्व विभागाध्यक्ष रहे हैं। झारखंड में 17 अप्रैल से टीकाकरण का विशेष अभियान, एक मई को श्रमिकों को लगेगा टीका। 4 अप्रैल से 14 अप्रैल तक चले टीकाकरण के विशेष अभियान के बाद अब 17 अप्रैल से टीकाकरण अभियान चलेगा। इसमें 1 मई को श्रमिक दिवस के अवसर पर श्रमिकों के टीकाकरण के लिए विशेष अभियान चलेगा। बता दें, स्वास्थ्य विभाग के सचिव के के सोन ने इस बाबत सभी उपायुक्तों को पत्र भेजा है।
झारखंड में मिला कोरोना का डबल म्यूटेट, यूके स्ट्रेन से अधिक खतरनाक। अन्य राज्यों की तरह झारखंड में भी कोरोना के यूके म्यूटेट स्ट्रेन तथा डबल स्ट्रेन मिलने से सभी की चिंता बढ़ गई है। बता दें, राज्य सरकार को भी इस पर नए सिरे से रणनीति तैयार करनी पड़ रहा है। विशेषज्ञों की माने तो यूके का स्ट्रेन इसलिए खतरनाक है क्योंकि इसमें संक्रमण बढ़ने की खतरा काफ़ी अधिक होता है। यह वायरस 35 से 70 प्रतिशत अधिक तेजी से फैलता है। वहीं डबल म्यूटेट इससे भी अधिक खतरनाक और जानलेवा है। रांची में मनाया गया सरहुल। सरना समिति हरमू के तत्वाधान में गुरुवार को हरमू देशवाली सरना स्थल में सरहुल पूजा महोत्सव का आयोजन हुआ। कोरोना संबंधी सरकार के सारे गाइडलाइन का अनुपालन करते हुए यह आयोजन किया गया। बता दें, सैनिटाइजर और मास्क का शत प्रतिशत इस्तेमाल किया गया। इसमें गांव की पाहन राजा बाहा पाहन की अगुवाई में झंडा बदली एवं पूजा प्रार्थना की गई। नियमों का पालन कराने सड़क पर उतरे रांची एसएसपी। राजधानी रांची में कोरोना संक्रमण के बढ़ते मामले के मद्देनजर रांची जिला प्रशासन का पूरा जोर नियमों का अनुपालन सुनिश्चित कराने पर है। बता दें, गुरुवार की दोपहर एसएसपी सुरेंद्र कुमार झा भारी पुलिस बल के साथ सड़कों पर उतरे। इस दौरान उन्होंने दुकानदारों से अपील की कि वह बिना मास्क के किसी को प्रवेश न दें। आज से श्रमिकों के लिए दो ट्रेन। रेलवे ने मुंबई से रांची आने वाले श्रमिकों की भीड़ को खत्म करने के लिए दो सुपरफास्ट ट्रेनें चलाई है। इसमें से ट्रेन संख्या जीरो ग्यारह सत्ताईस Lokmanya Tilak terminus Hatia superfast special train Lokmanya Tilak terminus से मंगलवार और शुक्रवार को रांची के लिए रवाना होगी। बता दें, ये ट्रेन तेरह अप्रैल को मुंबई से रवाना हो चुकी है। इसके अलावा ये ट्रेन सोलह अप्रैल, बीस अप्रैल, तेईस, सत्ताईस और तीस अप्रैल को रवाना होगी। सरकार का आदेश, निजी एम्बुलेंस संचालक 10 किलोमीटर की दूरी के लिए अधिकतम छह सौ रुपये लेंगे। राज्य सरकार ने निजी एम्बुलेंस संचालकों द्वारा मरीजों को घर से अस्पताल तक, अस्पताल से घर तक पहुंचाने के लिए भाड़े की दर तय कर दी है। इसके तहत सामान्य एम्बुलेंस के संचालक यात्रा के आरंभ से अधिकतम 10 किलोमीटर तक की दूरी के लिए पाँच सौ रुपये मरीजों से ले सकेंगे। वहीं 10 किलोमीटर के बाद तय की दूरी गणना प्रति किलोमीटर अधिकतम बारह रुपये की दर से की जाएगी। इसी तरह वेंटिलेटर सहित एडवांस एम्बुलेंस के संचालक यात्रा के आरंभ से अधिकतम 10 किलोमीटर तक के लिए छह सौ रुपये मरीजों से ले सकेंगे। फिलहाल लॉकडाउन नहीं, मुख्यमंत्री। झारखंड में कोरोना के बढ़ते संक्रमण को लेकर मुख्यमंत्री hemant Soren ने गुरुवार को उच्च स्तरीय बैठक में बचाव और स्वास्थ्य सेवाओं को उपलब्ध कराने पर विचार विमर्श किया। बता दें, गुरुवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से देवघर को छोड़कर जिला के उपायुक्त एवं सिविल सर्जन के साथ स्वास्थ्य सुविधाओं की समीक्षा की गई। बैठक के बाद मुख्यमंत्री ने पत्रकारों को बताया कि फिलहाल लॉकडाउन नहीं लगेगा, लोग बाहर निकलने से खुद परहेज करें क्योंकि लॉकडाउन से दूसरी अन्य कई समस्याएं उत्पन्न हो सकती है। उन्होंने कहा कि राज्य में बढ़ते कोरोना संक्रमण पर सरकार की नज़र है। धन्यवाद।